मोवी की सुरुआत होती है 22 वी सताबदी से और ये बहुत समय होता है जब ग्रीन हाउस इफेक्ट की बजा से हिमाले पूरी तरह से पिगल चुका होता है जिससे समुन्दर का इस तर काफी ज़्यादा बढ़ जाता है जिससे काफी ज़्यादा लोग मारे जाते हैं और फिर दिरे दुनिया की population कम होने लगती है और इसके बाद artificial intelligence robot बनाए जाते हैं जो इंसानों की बीच रहकर इंसानों की मदद कर सकें इसके बाद scene shift होता है और हम प्रोफेसर एलन को देखते हैं जो कि यहाँ पर मौजू सभी को एक artificial intelligence robot दिखाते हैं जो कि इंसानों की बातों को स इंसान बनाता है और वो है emotions इसके बाद प्रोफेसर एलन अनाउंस करते हैं कि वो बहुत ही जल्द एक ऐसा robot बनाएंगे जिसके अंदर इंसानों की तरह सारे emotions होंगे और यह robot एक बच्चे की रूप में होगा और जो इंसान इसे खरीदेगा वो इसे बिना किसी सौर्थ के बहुत ही जादा प्यार करेगा इसके बाद सीन सिफ्ट होता है और हमें 20 महीने बाद का सीन दिखाया जाता है जहां पर हम देखते हैं कि इसी कंपनी में एक employee काम करता है जिसका नाम Henry होता है उसकी एक पतनी और एक बेटा भी होता है जिसमें उसकी पतनी का नाम Monica और बेट ज़्याधा मिस करते हैं अगले सीन में हमें दिखाए जाता है कि Professor Allen ने अपنا Child Robot बना लिया है जिसके अंदर प्यार है Emoji है और इसके बारे में वह Henry को बताता है और Professor Allen उस Robot को Henry को दे देते हैं Henry उस Robot को अपने घर ले आता और यह Robot देखने में हूँ-बहू, बिलकुल इंसा पात अपने घर पर रखने से मना कर देती है और Henry के समझाने पर Monica उसकी बात मान जाती है Henry कहता है कि हमारी कम्पनी ने ये रोबोट हमें गिफ्ट किया है और अगर तुम्हें ये रोबोट नहीं चाहिए तो इसे हमारी कम्पनी को बापस करना होगा और बोई इसे डिस्मेंटल कर देंगे क्योंकि जब ये रोबोट किसी के साथ घर में रहता है तो उसकी यादों में बो लोग हमेज़ा के लिए बस जाते हैं जिनने इसकी यादों से नहीं निकाला जा सकता इसलिए इस रोबोट को किसी और फैमली को नहीं दिया जा सकता अब मॉनिका पहले तो देविड को अपने घर पर रखने के लिए मान जाती है लेकिन सुरू-सुरू में मॉनिका देविड को पसंद नहीं करती और फिर जैसे जैसे समय गुजरता है उसका डेविट से लगाओ बढ़ता जाता है अचानक फिर डेविट एक दिन मॉनिका को मॉम कहकर बुलाता है और मॉनिका के गले लग जाता है जिससे मॉनिका काफी ज़्यादा हैरान हो जाती है और फिर वो इसी बज़ा से डेविट को कहीं न कहीं प्यार करने लगती है जिससे डेविट के अंदर भी बहुत सारे इमोसन्स आ जाते हैं और ऐसा लगता नहीं है कि ये एक रोबोट है बलकि ऐसा लगता है कि ये सचम है मौनिका का बेटा है और अब डेविट की बजा से मौनिका के घर में खुसियां बापस लोटाती है और वो डेविट को अपने बेटे की तरह ट्रीट करती है और डेविट भी मौनिका को अपनी मौम मानता है और फिर डेविट एक दिन अपनी मौम से पूछता है कि मौम क्या तुम मर जाओगी जिससे वो कहते है कि हाँ सायद क्यां कि मैं 50 साल बाद मर जाओंगी इसके बार डेविड उसकी गोद में सर रखता हुर कहता है कि मैं चाहता हूँ कि आप हमेशा चिनता रहो क्योंकि मैं आपसे बहुत प्यार करता हूँ और मॉनिका ये बात सुनकर बहुत इमोसिनल हो जाती है और वो अपने बेटे मार्टीन का एक टॉय उसे देती है और वो टॉय एक रोबोट होता है जिसका नाम टेड़ी होता है और ये टॉय बात भी कर सकता है इसके बार टेड़ी और डेविट की दोस्ती हो जाती है अगले सीन में मॉनिका के पास में एक कॉल आता है जिसमें डॉक्टरों से बताता है कि उसका बेटा मार्टीन अब पूरी तरह से ठीक हो गया है और फिर जल्दी ही ये मार्टीन को अपने घर बापस ले आते हैं मार्टीन घर आने के बाद डेविट से जैलिस हो जाता है और वो इसे बिल्कुल भी पसंद नहीं करता और वो उसे ऐसास दिलाता है कि वो एक इनसान नहीं बलकि एक रोबोट है जिसके बारे में डेविट को बिल्कुल भी पता नहीं होता और फिर मार्टीन अपने बेटे मार्टीन को ब्लू फेरी की स्टोरी सुना रही होती है तो उसी समय उसे स्टोरी को डेविट भी सुन रहा था जिसमें उसे बताया जाता है कि एक रोबोर्ट को उसके अच्छे बीहेवियर की बजा से एक परी इंसान बना देती है और ये बाद सुनकर डेविड काफी जादा हैरान हो जाता है फिर अगले दिन जब सभी ब्रेकफास्ट कर रहे होते हैं तब उनके साथ डेविड भी बैठा होता है तब ही मार्टीन उसे फिर से ऐसास दिलाता है कि वो एक मसीन है और वो कुछ भी नहीं खा सकता इसलिए डेविड भी खाने लगता है जिसकी बजा से उसका चेहरा और बॉडी बिगरने लगती है जिसके बाद उसे रिपेयर कराया जाता है हाला कि ये सब देखकर मॉनिका काफी डरी हुई होती है और फिर डेविड उसे समझाता है कि आपको डरने की बिल्कुल भी जरूत नहीं है क्योंकि मुझे इससे बिल्कुल भी दर्द नहीं हो रहा अगले सीन में मार्टीन डेविड से कहता है कि अगर तुम चाहते हो कि मॉम तुम से ज़्यादा प्यार करें जिस पर हेंरी उससे पूछता है कि तुमने ऐसा क्यों किया जिस पर वो कहता है कि मैं चाहता हूं कि मॉम मुझे से और भी ज़्यादा प्यार करें और तभी डेविड कहांसे मॉनिका की बाल टेडी के सामने गिर जाते हैं और टेडी उन बालों को उठा लेता है अगले सीन में हमें दिखाये जाता है कि मार्टी और डेविड एक पूल पार्टी में जाते हैं यहां पर डेविड मार्टीन का birthday gift लेकर पहुँचता है बही पर मार्टीन के बहुत से बहुत सारे दोस्त भी आए हुए होते हैं जिनके पास एक चाकू होता है और बोस चाकू की नोक को डेविट के पेट पर चुभाते हैं क्योंकि असल में वो देखना चाहते हैं कि रोबोट को दर्द होता है या नहीं लेकिन डेविट की प्रोग्रामिंग इस तरह से होती है कि वो अपने आपको बचाने के लिए मार्टीन को पकड़ लेता है और तब तक हेंरी आकर मार्टीन को पानी से बाहर निकाल लेता है और उसकी जान बच जाती है इसके बाद हेंरी डिसाइड करता है कि वो डेविट को कमपनी को बापस दे देंगे जिसके बाद मॉनिका डेविट के पास पहुंचती है और उसके द्वारा लिखे गए नोट्स को चेक करती है और वो नोट्स को पढ़कर बहुत ज़्यादा इमोसिनल हो जाती है क्योंकि उसने हर एक notes पर यही लिखाता कि वो Monica से बहुत ज़्यादा प्यार करता है इसके बाद Monica David को बताती है कि कल हम घूमने के लिए सहर चलेंगे यह सुनकर David काफी खुस होता है लेकिन जब Monica David को company को बापस लोटाने जा रही होती है तो वो बहुत ज़्यादा दुखी होती है क्योंकि Monica कहीं न कहीं David को प्यार करती थी इसलिए उसने अपना mind change कर लिया क्योंकि वो जानती थी कि अगर उसने उसे company को बापस दे दिया तो company उसे destroy कर देगी इसके बाद वो उसे एक जंगल में छोड़ती है पहले तो David को ये लगता है कि ये एक game है पर Monica कहती है कि अब तुम्हें यहाँ पर अकेले ही रहना होगा इस बाद से David पूरी तरह से टूट जाता है और वो बच्चों की तरह रोने लगता है वो कहता है कि mom मुझे यहाँ पर अकेला मत छोड़ो लेकिन Monica कहती है कि मैं तुम्हें अपने साथ नहीं ले जा सकती और तुम्हें यहीं पर रहना होगा इसके बाद Monica वहाँ से जाने लगती है फिर इसके बाद David कहता है कि क्या अगर मैं असली इंसान बन गया तो क्या आप मुझे घर पर बापस आने दोगी क्योंकि असल मैं Monica ने एक कहानी सुनाई होती है जिसका नाम होता है The Adventure of Pinocchio जिसमें एक परी होती है जो Pinocchio नाम के रोबोट को असली इंसान बना देती है इसलिए David को लगता है कि अगर उसने परी को ढूंड लिया तो बो परी उसे भी एक असली इंसान बना देगी इस पर Monica उसे कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं होता बो सिर्फ एक कहानी है और तुम्हें इंसानों से दूर रहना चाहिए और अपने जैसे रोबोट को ढूंड ना चाहिए क्योंकि अगर इंसानों ने तुम्हें देख लिया तो बो तुम्हें डिस्ट्रॉय कर देंगे दरसल इस समय में ऐसे रोबोट को जिनका कोई मालिक नहीं होता है उन्हें डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है इसके बाद Monica यहां से चली जाती है और उसके जाने के बाद में डेविट के साथ सिर्फ टेटी होता है इसके बाद जब वो और आगे जाता है तो उसे बहुत सारे रोबोट सो दिखाई देते हैं जो सब डेविट की तरह ही बेघर होते हैं जबी यहां पर इन्हें पकड़ने के लिए एक गुरुप आता है जो इन सारे रोबोट को पकड़ देते हैं क्योंकि इन लोगों का मानना है कि ऐसे रोबोट जिनका मालिक नहीं होता है यह इनसानों के लिए खत्रा हो सकते हैं इसके बाद इन सब को एक ऐसी जगा पर ले जाया जाता है जहां पर बहुत सारे लोग होते हैं और यहां पर सब के सामने इन रोबोट को डिस्ट्रॉय कर दिया जाएगा डेविट की मुलाकात यहां पर एक दूसरे रोबोट से होती है जिसका नाम जॉय होता है इसके बाद हम देखते हैं कि टेडी भी डेविट को ढूटते हुए उसी जगा पर पहुँच जाता है लेकिन उसे एक आदमी पकड़ का लॉस्ट और फाउंड बॉक्स में डाल देता है इससे निकल का टेडी डेविट के पास जाने लगता है लेकिन तभी उसे एक लड़की पकड़ देती है जिससे उस लड़की की नज़र डेविट पर पढ़ती है और वो उसके बारे में अपने डेड को बताती है और कहते हैं कि रोबोट के केस में एक बच्चा बंद है और फिर चेक करने के लिए उसके डेड बहाँ पहुंचते हैं और चेक करने पर पता चलता है कि वो एक मसीन है लेकिन उसका दिमाग पूरी तरह से एक लड़के की तरह है इसलिए वो उसे इस जगा के ओनर से छोड़ने के लिए कहता है लेकिन ओनर उसकी बात नहीं मानता और डेविड को वहाँ से ले जाने लगता है इसलिए डेविड जोई का हाथ पकड़ लेता है और खुद को उसे बचाने के लिए कहता है हाला कि पहले तो वो उसे छुलाने की बहुत कोसिस करता है लेकिन वो इसमें नाकाम रहता है इसके बाएट डेविट के साथ साथ जॉय को भी स्टेज पर खड़ा किया जाता है और फिर बहाँ का ओनर लोगों को डेविट के बारे में इंट्रोडक्सन देता है और कहता है कि ये रोबोट हमारे बच्चों से उनका प्यार भी छीन लेगा क्योंकि इसे इसलिए बनाया गया है और जब वो लोग डेविट को डिस्ट्रोइ करने की कोशिस करते हैं तो वो रोने लगता है वो कहता है कि प्लीज मुझे मत जलाएए मैं कोई मसीन नहीं बलकि एक लड़का हूँ मेरा नाम डेविट है और ये सुनकर बहाँ पर महजूद सभी लोगों को ये विस्वास हो जाता है कि ये एक इनसान है इसलिए वो सभी मिलकर ओनर का बिरोध करने लगते हैं जिससे डेविट जॉय के साथ बहाँ से भाग जाता है डेविट जॉय को बताता है कि मैं अपनी मौम के पास बापस जाना चाहता हूँ और जब तक मैं एक असली इनसान नहीं बन जाता मैं बापस नहीं जा सकता और मुझे एक असली इनसान ब्लू फेरी यानि की नीली परी ही बना सकती है और वो जॉय से पूछता है कि क्या तुम बता सकते हो कि मुझे नीली परी कहां मिलेगी इसके बाद जॉय उसे सहर ले आता है और यहाँ पर वो डॉक्टर नो से मिलते हैं और यह एक होलोग्राफिक इमेज होती है जो गूगल की तरह किसी भी सबाल का जवाब दे सकती है यहाँ पर डेविड डॉक्टर से पूछता है कि हम प्रोफेसर से कहां मिल सकते हैं तब जॉय उसे बताता है कि बो जगा मैन हेल्टन है और ग्लोबल बॉर्निंग होने की बज़ा से पानी का इस तरह काफी बढ़ गया है और इसलिए मैन हेल्टन काफी हदे तक पानी में डूप गया है इसके बाद जॉय पुलिस वालों का एक हेलिकॉप्टर चुराता है और फिर ये दोनों मैन हेल्टन के लिए निकल पढ़ते हैं थोड़ी दिर बाद ये दोनों मैन हेल्टन पहुंच जाते हैं और बहाँ पर डेविड नीली परी को ढूणने लगता है जहाँ पर डेविड को हुबहु अपने ही जैसा एक और रोबोट मिलता है डेविड को ये देखकर बहुत गुस्ता आता है और वो उसे बुरी तरह से मारना सुरू कर देता है क्योंकि उसे लगता है कि दूसरे डेविड उससे उसकी मॉम को छीन लेगा इसलिए वो एक चेर की मदश से उस रोबोट को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर देता है ये देखकर जोई टेडी के साथ बहां से भग जाता है तभी यहाँ पर प्रोफेसर एलन आ जाते हैं ये नी ली परी से मिलना है क्योंकि मैं असली का इंसान बनना चाहता हूं इस पर प्रोफेसर एलन उसे कहते हैं कि तुम एक असली के इंसान हो क्योंकि तुम दुनिया के पहले ऐसे रोबोटों जिसके अंदर प्यार, गुसा, डर, सब कुछ मौझूद है और तुम्हारे अंदर ब्लू फेरी से मिलने की इच्छा थी इसलिए तुम यहां तक पहुँचे और इससे पहले कभी किसी रोबोट ने ऐसा नहीं किया और रहा ब्लू फेरी यहनी नीली परी का सवाल तो वो असल जिंदगी में नहीं है जो कि इनसानों की एक कलपना है और मेरी पूरी टीम तुमसे मिलना चाहती है और मैं चाहता हूँ कि तुम उनसे मिलो जाने से पहले प्रोफेसर एलन उसे कहते हैं कि मैंने तुम्हें जो सकल दी है वो हूँ बहू मेरे बेटे की है इसके बाद प्रोफेसर एलन डेविट को यहीं छोड़कर अपनी टीम को बुलाने के लिए चले जाते हैं इसके बाद डेविड यहाँ पर देखता है कि उसी की तरह बहुत सारे रोबोट्स बनाए हुए हैं और साथ ही यहाँ पर फीमेल रोबोट्स भी हैं और अब इन सब को डिलीवर किया जाना है यानि कि पूरी दुनिया में डेविड की तरह और भी रोबोट्स होंगे इसलिए वो अपने आपको खत्म करने के लिए बिल्डिंग पर से पानी में कूच जाता है और जब वो पानी के अंदर जाता है तो वो देखता है कि पूरा का पूरा सहर पानी के अंदर डूफ चुका है और तभी उसे कुछ ऐसा दिखाई देता है जिसे देखकर उसकी आँखें खुली की खुली रह जाती है लेकिन इससे पहले वो उसके पास तक जाता जॉय उसे पानी से बाहर निकाल लेता है इसके बाद डेविड उसे बताता है कि मैंने वो जगा देखी है जहाँ पर ब्लू फैरी रहती है और वो बहाँ पर मेरा इंतजार कर रही है तभी बहाँ पर एक हेलिकोप्टर आता है जो जॉय को अपनी तरफ खीच लेता है लेकिन डेविड एक संपरीन के जरिये पानी के अंदर चला जाता है जहाँ पर ब्लू फैरी थी लेकिन जैसे ही वो उसके पास तक पहुँचता है और उसे पता चलता है कि वो एक स्टेचू है तभी एक बहुत बड़ा जूला डेविट की सम्मरीन पर गिर जाता है इससे वो बहीं पर फस जाता है लेकिन फिर भी डेविट फैरी से अपने आपको एक इंसान बनाने के लिए रिक्वेस्ट करता है और इस तरह से उसे 2000 साल बीत जाते हैं इसके बाद हम देखते हैं कि कु पुरी तरह से टूट जाती है जिसे देखकर डेविट पुरी तरह से दुखी हो जाता है क्योंकि वो परी एक पुतला थी इसके बाद बहाँ पर मौजूद एडवांस रोबोट डेविट की मेमोरी चेक करते हैं क्योंकि वो पहला ऐसा रोबोट था जो इंसानों के बीच और डेविट के बारे में जानने के बाद वो डेविट के लिए एक ऐसी जगा बनाते हैं जो उसके घर के जैसी थी इसके बाद डेविट बहाँ पर भी अपनी मौम को ढूणने लगता है तब ही उसे बहाँ पर एक औरत की आवाज आती है और वो जब बहाँ पर जाकर देटी है और कहती है कि मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकती हूं लेकिन मैं तुम्हें एक इंसान नहीं बना सकती फिर जब डेविट को पता चलता है कि उसकी मौम को मरे हुए 2000 साल बीत गए हैं तो वो बहुत ज़्यादा दुखी होता है और कहता है कि मुझे मेरी मौम बाल सेफ हैं इसके बाद वो एडवांस रोबोट मॉनिका को फिर से बापस लाने का बादा करते हैं लेकिन साथ ही साथ वो ये भी बताते हैं कि हमने पहले भी ऐसी कोसिस की थी लेकिन कोई भी इंसान एक दिन से जादा जिन्दा नहीं रह पाया इसलिए तुम्हारी मॉम एक देखते हैं कि डेविट जब अपनी बेडरूम में पहुंचता है तो बहाँ पर उसकी मॉम लेटी हुई हैं जिन्हें देखकर वो बहुत ही जादा खुस होता है और इसके बाद वो उनके लिए कौफी बना कर लाता है और क्योंकि एडवांस रोबोट ने मॉनिका को डेव के साथ ही इस मूबी का एंड हो जाता है तो दोस्तों अगर मूबी के एक्स्प्लेनेशन आप लोगों को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक सेर और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और साथ ही पास वाली नोटिफिकेशन बैल को भी आल पर सेलेक्ट कर लिजिए बा